आल इंडिया मिनिस्ट्री आफ डिफरेंस से एक रेजिस्टर्ट संस्था है जो पिछले 45 सालों से MES Military Engineering Services के साथ काम कर रही है जिसमें आल इंडिया में हमारी 73 ब्रांचेश हैं कारगिल नॉर्दन इंडिया में कारगिल ले बारा मुला इस्टर्ण में रुनाचल में टेंगा शिलाउंग सदन में कोची बैंगलो और मैसूर वेस्टर्ण में जैसल में ओल और इंडिया हमारी ब्रांचेश हैं जो हम लोग मिलेटिर जिनिंग सर्वीसेज के बेसिक एमेनिटीज को हम फुल्फिल करते हैं जिसके अंतरगत हमारे तीनो सेवाओं तीनो सेवाओं के विंक्स आर्मी एरफोस एंड नेवी कि मूल भूत संचनाओं को हम लोग पूरा करते हैं जिसके तहब हम लोग उनके मेरिटिक अमुक्रेशन प्रोजेक्ट्स आफसर्स के रहने वाले मकान ओटी एम अदब अन मेरिट्स जिसमें जवानों के लिए मकान और उनकी मूल भूत रोट्स बनाना उनके हैंगर्स बनाना इन तरीके की सारी सेवाओं को हम लोग पूरा करते हैं पर पिछले एक साल नो महिने और एक साल के अंतरकत आज तक कभी भी इस मिलेट्रिंग के इतिहास में नहीं हुआ कि हमारे ठेकेदारों की पेमेंट रोग दी गई जिसके तहट पूरे आल और इंडिया में हमारे दस हज़ार कॉन्ट्रेक्टर्स हैं और उनके साथ तीन लाग हमारे स्टाफ्स हैं और उन स्टाफ के साथ हर एक स्टाफ के साथ सो सो लेबर्स जो उनके साथ काम करती है और इंडिया में 15 लाख से 20 लाख लेबर हम लोग डारेट इंप्लॉई करते हैं जो इस समय बुकमरी की कागार पे है लास्ट 24 अक्टूबर को भी हमने एक प्रेस कॉंफरेंस करी थी जिसमें आप लोग के सहयोग से आप लोग ने जिस तरीके से हमारी आवाज उठाई थी उसके तहत रक्षा मंत्री जी के आँस से हम लोग को बुलावा आया था और हमारा डेलिगेशन उन लोगों से मिला था जो वाइस प्रेसिंट हमारे अजिस दुला साब है ये बैंगलोर से आते हैं Northern Region से करन कपूर जी है जो जमू से आते हैं हमारे सेकेटरी साब है इन नागपूर से आते हैं और हमारे ट्रेजरार है जो दिल्ली से आते हैं दिवाली से पहले हम लोग उनसे मुलकात करी जिसमें उन्होंने हमको बहुत श्योटी दिलाई कि दिवाली पे हम आपकी पेमेंट कर देंगे जो सोला सो क्रोड के आसपास एप्रॉक्सिमेटली हमारे इंगिनियर चीफ ने उनसे दिमांड करी थी जिसके तहत केवल हम लोग को धाई सो क्रोड रुपाय मिला जो जिसमें हम लोग की दिवाली ही बोलना नहीं चाहिए पर मेरे को एज ए प्रेसिडेंट मेरे ओल इंडे कांटेक्टर्स ने कह दिया कि यार हमारी दिवाली काली हो गए हमने अपनी लेबरों को पेमेंट नहीं किया स्टाफ को पेमेंट नहीं किया और जो मैटिरियल खरीद रहे थे उन लोगों ने भी हम लोग के हाथ बान लिये कि अब आप लोग जिस हालात में जा रहे हो आप लोगों से पैसा हमें नहीं मिलेगा और उन्होंने भी हमको माल देना बंद कर दिया हम लोग मिलिटरी के जो इस सरकार ने बड़े-बड़े दावे कर रखे हैं कि हम राफेल खरीद रहे हैं हम लोग सुखोई खरीद रहे हैं उन सब लोग जिस राफेल को जिस जगह पे उन्होंने रखना है हम बाला मेहंगर बनाना है गौालियर मेहंगर बनाना है सुखोई के लिए और ऐसी कई सारी जगह से हाशी मारा जहां राफेल का हंगर बन रहा है और वो सारे काम हमारे बंद हो गए हम लोग एक यूनियन नहीं है एक एस्टिशन है हम लोग 40 सालों से एमियेट के साथ काम करते करते अपने आपको आदा फोजी मान बैठे हैं कि हम लोग ये सब काम हमारे लिए करना हमें अंदर से अच्छा नहीं लग रहा कि जिस सरकार के लिए जिस देश के लिए जहां पर हम लोग शीरिन नगर में गोलियों के बीच में हमारे काम करते हैं यहीं अरुनाचल प्रदेश में हमारे लोग काम करते हैं जैसल मेर में काम करते हैं और वहां पर लेबर्स की पेमेंट के लिए इस हद तक हम लोग परशान हो गए हैं कि अब हमारे पास कोई दूसरा चारा नहीं ब और हमारी सरकार तक, आप लोग हमारी ये बात पहुचाएं, हम लोगों ने हर लेवल पे अपनी बात को पहुचाया है, जिसके तहर हमने रक्षा मंत्री, रक्षा राज्य मंत्री भामरे साथ, अभी लास्ट मन्थ, डॉक्टर जितेंदर सिंग है, पीमो में मिनिस्टर, उन तक हर लेवल पर हम लोग ने बात को उठाया, लास्ट करीब फाइव मंस पहले रक्षा मंत्री ने अनमा निकोबार में विजिट किया, वहां के एंपी थे, उन एंपी मोदे के थ्रू हम लोग उन से मिले, तो फिर उन्होंने स्मॉल दंदाशी 40 क्रोड के हम लोग को दे द हैं, और हमारे लोग हमारी गर्दन तक पकल के बैठे हैं, हमारे सप्लाइट्स, हमारी लेबर, आज इस बात के लिए मैं अपने सेकेटरी साब से भी बोलता हूं, कि आपको सीरियल वाईज जरूर एक बार बताएं, किस हद तक हमने पी-म को, रक्षा मंत्री को, रक्षा र उस पर उनने कहा कि मैं सुनके हिरान हो रहा हूं कि में पैसा नहीं है और कांट्रेक्टर को पेमेट नहीं हो रही है, बहुत सारे अब सुरक्षा बल मेरी मिनिस्ट्री के अंडर में हैं, और पैसे की कोई कमी नहीं है, मैं परदान मंत्री से बात करूंगा, और रक्षा मंत तक नहीं पहुंच पा रहा है मगर आज पूरा एक वर्ष होने पे आ गया उसके उपर से कोई भी पैसा हमारे को अतिरिक नहीं आया सिवाए अच्छा उन्लिश के बजट की एलॉट्मेंट के मैं यहाँ पर यह विशेश शुरूप से कहना चाहूँगा कि पंद्रा सो से दो हजार करोड यह जो बैकलॉग है हमारी डिमांड है कि आप अपने वार्षिक बजट के अलावा यह अतिरिक धन जो है डिपार्टमेंट को जब तक नहीं देंगे यह बैकलॉग खतम नहीं होग उसके बाद में हमने डिफेंस मिनिस्टर को 17 जनवरी को 23 जनवरी को और 23 स्वरवरी को ऐसा तीन बार उनको पिछले वर्ष में चिठियां लिखी और उनको अबगत कराया जिसका उनकी ओर से कोई भी जवाब नहीं है जैसा कि हमारे प्रेजिंट सर्थ ने बताया अन्दमा निकोबार के में दिवाली के अपपर जब रक्षा मंत्री महां गए तो महां के MP के द्वारा उनको पर्ट्यूलर अन्दमा निकोबार की डिमांड बताई गई तो महां जो 40 करोड उसे में अर्जंट चाहिए थे रिस्क करोड सिर्फ अंदमान निकोबार में पेमेंट करने के लिए विश्य शुरूप से दिये हैं उसके बाद में हम लोग ने दो एक फरवरी 2,000 को एक दिन की स्टैक भी करी हैं हमने राज रक्षामंती सुबाज बामरे जी से 23 दो को मुलाकात की और उनको अपना मतब अजेंडा में जो पॉइंट से वो भी दिये कि किस तरीके से हमारे पैसे की कमी है और इसको पूरा किया जाए आप लोग हमारी आवाज बन सकते हैं आप लोग चाहें आपका एक पत्र का राम रहिम को जेल विजवा सकता है आप सरकारे बदल सकते हो हम क्या वोट बैक नही हम अपने आपको आधा से निक मानते रहे और आज में मानते हैं यह देहलीज भी आज इसली लांग नहीं पड़े कि कोई चारा नहीं बचाता है इस ख़बर को एक हमारी प्राथना है कि मरने मत दीजिएगा इसका फॉल अप कीजिए हम आपको अपने सेकेर्टी और हैं हमारे मेंबर्स हैं आप उनके साथ आप लोंकी इंडिया लेवल पर आपके कनेक्शन से अब जाना पता कि यह क्या हो रहा है